Hey guys, welcome to our channel, my name is Absar and you're watching Technical Absar YouTube channel तो वाइस आज के स्वीडियो के दर मैं आपको बताऊँगा कि आप किस तरीके से WhatsApp के उपर deleted message को seen कर सकते है मतलब कि कोई अगर आपको WhatsApp के उपर message send कर रहा है और उसके बाद तो delete for every one अगर कर रहा है तो उसके बावजूद भी आप उस message को read कर सकते है और यह जो तरीका काफी simple है यहाँ पर आप बिना application की भी काम कर सकते है अपने mobile के एक setting के मदद से या फिर आपके अगर mobile में अगर यह setting नहीं है तो इसके अलावा भी आप इसको एक application की तुरू कर सकते है काफी simple सा तरीका है और मैं आज किस वीडियो के दर आपको clearly सारी चीज़े बताने वालत पर वीडियो को आप end जरूर देखना क्योंकि काफी ज़्यादा curiosity हो जाती है जब कोई message send करके डिलेट करता है तो अब आपको curiosity जगाने की कोई ज़रूरत नहीं है जैसे कि देखो यहाँ पर मैंने मेरे whatsapp के पर message send किया जैन अभी आप देख सकते हैं कि यह आ चुका है मुझे notification हाई नाम से और उसके बाद अब मैं इसको करूँगा delete for everyone और उपर जो notification था अभी आप देख सकते हैं कि वो गयब हो चुका है और अब मैं अपने whatsapp को अगर open करूँगा तो यहाँ पर लिखा हुआ है this message was deleted तो अब हम क्या करेंगे कि अभी हमको यह problem face ना करने पड़े तो अब इसके लिए देखो आपको सबसे पहले जाना है अपने mobile के setting के अंदर यहाँ पर जाने के बाद आपको अपने search बार के अंदर type करना है notification history notification history and जैसे आप यहाँ पर notification history डालेंगे तो आपको यहाँ पर अगर आपके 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 अंदर यह option नहीं है I don't know उसने क्यों नहीं दिया है बट इसके लिए भी हमारे पास एक solution है यहाँ पर simply आपको एक चीज़ करने के ज़रूरत है आपको जाना है अपने play store के उपर यहाँ पर आपको type करना है इसलिए मैंने इसको download किया है अब हमने इसको download कर लिया notice you को and download करने के बाद अब हम इसको just open करेंगे तो open करने के बाद इसका हमको कुछ basic सा setup करना होता है तो next and हमने इसको allow कर दिया जो अब हमारे जो notifications है वो इसके पास आ जाएंगे अब हमने इसको next के उपर click कर दिया अब यहाँ पर हम notification को select करेंगे और इसके सभी notification को हम enable करेंगे अगर आपके बास रेडिमी का device है तो आपको warning दिया है अब हम यहाँ पर इसको phone and media की permission मांग रहा है हम इसको allow करेंगे and यहाँ पर हमारी app list यह पूरा ले रहा है तो हम इसको भी आने देते हैं अब यहाँ पर आपको किस application के दर चाहिए आप यहाँ पर facebook, instagram, twitter कोई भी application select कर सकते है तो मैंने अभी के लिए यहाँ पर ले लिया है अपना whatsapp चलो मैं सारी ही application रहने देता हूँ यह देको मैंने whatsapp को भी यहाँ पर ले लिया है अब हम करते हैं इसको back ओके इतना setup करने के बाद अब मैं आपको बताता हूँ कि application किस तरीके से काम करती है तो चलो मैंने किया इसको next and यहाँ पर बोल रहा है कि हमको एक feature और भी auto start का option enable करना होगा उसके लिए notice save and running इसको हमने कर दिया start अब हम करेंगे back तो हमारी जो application है वो complete यहाँ पर हो चुकी है यह भी हमको बता रहा है कि आपको इस तरीके से update वगेरे का सारा feature तो अब आते हम हमारे option के उपर कि किस तर कर दिया है अपने इस mobile के अंदर जो कि भी आपके सामने show हो रहा है अभी आप देख सकते हैं कि notification के अंदर आपको एक अभी pop-up देखने को मिल जाएगा तो अब हम इसको यह करते हैं and हमने अमरा WhatsApp open कि आप देख सकते हैं hello नाम से उपर अब सर शाहा नाम से message आ चुका है अगर हमने जो notice show किया था अब यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे notification बार के उपर तो आप यहाँ पर clearly देख सकते हैं कि आपको message क्या आया था and कब आया था वो आपको सब कुछ यही पर देखने को मिल जाएगा चाहे वो किसी भी तरीक एका image हो या फिर कोई message हो या कुछ हो चाहे कोई भी application हो अगर उसके उपर भेजने के बाद अगर कोई message को delete for everyone अगर कर देता है और अगर आपने उस message को scene नहीं किया है तो भे definitely आपका काम यहाँ पर हो जाएगा और आप बिना किस application या फिर जस एक application के मदद से deleted message को आराम से recover कर पाएंगे और उसको read कर पाएं और informative and amazing videos के लिए चैनल को subscribe करके bell notification को दोसे on को दो मिलते हैं किसी next video में तब तक के लिए thanks for watching बाब बाई